आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।
जो हमारे रीति रिवाज हैं, नियम हैं, हमारे जो त्योहार हैं, वो आजकल ख़त्म होते जा रहे हैं। साल में एक बार ये जो त्योहार आता है उसको आप दिल से मनाइए तो देखिए भगवान भी खुश होंगे। मिट्टी के बर्तन बनते हैं, मिट्टी के दिए बनते हैं, उनका हम उपयोग करते हैं, तो इसी तरह पटाखे भी बहुत लोगों को रोज़गार देते हैं, तो आपको उनमें भी समर्थन देना चाहिए।
नमस्कार, मैं हूं तुषार और आप देख रहे हैं Saugandh TV. Diwali आने से पहले ही केजरीवाल की सरकार ने फिर से पटाखों पर बैन लगा दिया है और कहा है कि इस बार भी लगातार तीसरे साल पटाखे बैन रहेंगे। और वहीं भाजपा का कहना है, जो दिल्ली में विपक्ष में है, कि ये सिर्फ हिंदू आस्था को ठेस पहुंचाने का काम है, क्योंकि सिर्फ ये दिवाली, होली इसी से पहले क्यों सरकार के ऐसे फरमान आते हैं। आज उसी पे हम बातचीत करेंगे और जानेंगे कि आखिर लोग क्या समझते हैं, क्या ये हिंदू आस्था को ठेस पहुंचाने के लिए ऐसे केजरीवाल के बयान आते हैं या फिर पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए फायर क्रैकर्स जो पटाखे हैं उनको बैन करना ज़रूरी है। आपको क्या लगता है मैम?
नमस्कार, मेरा नाम पिंकी कुंडू है। देखिए, जो आजकल का माहौल है, मैं मानती हूँ पॉल्यूशन है, पॉल्यूशन भी हमारी ही then है, हम ही इतना ज़्यादा वातावरण को पॉल्यूटेड कर रहे हैं। पर एक तरफ अगर मैं कहूँ तो आजकल के जो हमारे रीति रिवाज हैं, नियम हैं, हमारे जो त्यौहार हैं, वो आजकल ख़त्म होते जा रहे हैं। जब हम छोटे थे, मैं अगर अपनी बात करूँ, जब हम छोटे थे तो चाहे वो दिवाली हो या होली हो, हफ्ता दस दिन पहले हम लोग तैयारियाँ शुरू कर देते थे, चाहे वो किसी भी तरीके की तैयारी हो। बच्चों के लिए गुब्बारे फुलाना, रंग का इंतजाम करना, बाल्टियों को देना, पेरेंट्स उत्साहित रहते थे कि हमारे बच्चों में उस रीति रिवाज को लेकर पूजा पाठ भी होती थी और उसको एंजॉय भी किया जाता था। क्या तब पॉल्यूशन नहीं था? पॉल्यूशन आज हमारी then है, पर हम त्योहारों को अगर मनाते हैं तो ये सिर्फ हिंदू धर्म को लेकर ही क्यों होता है? होली हमारा एक बहुत ही पवित्र त्यौहार है, होली का दहन होता है, सबको पता है। दिवाली बहुत ही हमारा पवित्र त्यौहार है, श्री राम को लेकर उसमें आस्था जुड़ी हुई है हमारी। तो उन आस्था को लेकर हम एक पॉल्यूशन की कैटेगरी में क्यों रख रहे हैं? क्या पॉल्यूशन न्यू ईयर पे नहीं होता? न्यू ईयर में कितने ही लोग पटाखे फोड़ते हैं, शादी पार्टी होती है, आपने देखा होगा, कुछ भी अच्छा फंक्शन होता है, लोग अपने आप ही पटाखे फोड़ते हैं। क्या तब तो ये नहीं होता? लेकिन और आज के टाइम में पहले से फिफ्टी परसेंट चीज़ें वैसे ही ख़त्म हो चुकी हैं। बच्चों में वो सभ्यता नहीं रह गई है कि वो अपने त्योहारों को उजागर कर सके। आजकल पहले तो हम गली मोहल्लों में चले जाते थे, खेलते थे, पर आजकल बच्चे घर में सिमट के रह गए हैं। तो अगर हम उनको त्योहारों में भी सिमटा देंगे तो वो कहाँ जाएंगे? अब अगर मैं अपने घर की बात करूँ, कॉलोनी की बात करती हूँ, तो वहाँ लोग जुड़ते नहीं हैं, एक साथ नहीं होते, लोग अपने अपने घरों में सीमित रह गए हैं त्योहारों को लेकर।
तो ये सही नहीं है। हमारे देश की जनता, हमारे देश के प्रधान सेवक, हमारे देश के नेतृत्व में रह रहे लोगों से मैं ये अपील करती हूँ कि आप अपने त्योहारों को खुले दिल से मनाइए, उसी तरह मनाइए जैसे पहले हम मनाया करते थे। तभी जाके ये जो बच्चे हैं आगे आने वाली पीढ़ी को वो समझा सकेंगे कि हमारे त्यौहार क्या हैं। धीरे धीरे वरना ये सभ्यता लुप्त हो जाएगी और हम होली दिवाली एक प्राचीन कथा के रूप में मनाया करेंगे। तो मेरी आप सबसे यही विनती है, यही अपील है कि अपने त्योहारों को मनाइए। पानी का वेस्टेज मैं मानती हूँ नहीं होना चाहिए, पर साल में एक बार ये जो त्यौहार आता है उसको आप दिल से मनाइए तो देखिए भगवान भी खुश होंगे।
लेकिन सवाल ये उठता है कि जिस तरह से दिवाली नवंबर में और अक्टूबर से हमें पता है कि ठंड आने की शुरुआत हो जाती है, और क्योंकि ठंड आने की शुरुआत होती है तो जो मौसम है, जो तापमान है, वो नीचे चला जाता है, और जिस वजह से उस समय जो पराली जलती है और साथ ही साथ जो फायर क्रैकर्स, जो पटाखे जलते हैं, इकट्ठे जो दिल्ली में पोल्यूशन होता है, इस वजह से उस समय सांस लेने में भी दिक्कत आती है। तो जो आम आदमी पार्टी ये या कई एक्सपर्ट्स का भी कहना है कि दिवाली के वक्त इसलिए भी बैन लगाना ज़रूरी होता है क्योंकि वो ठंड के मौसम में ऐसा होता है।
देखिए, अगर इसमें कहूँगी कि इस बार तो दिवाली नवंबर में आ रही है, तो ये बहुत मुद्दे उठेंगे कि और भी ज़्यादा ठंड का मौसम आ रहा है, और भी ज़्यादा पराली का सीज़न आ रहा है, सब चीज़ें एक साथ हो रही हैं। मानती हूँ बच्चों में बीमारियाँ भी बहुत बढ़ रही हैं, इसको लेकर हम लोगों को मास्क पहनने की ज़रूरत पड़ जाती है और इवन का चक्कर चल जाता है कि आप गाड़ियाँ लेके नहीं निकल सकते, सड़कों पे हम लोग रश कम कर देते हैं। पर इसका और समाधान हमारे नेतृत्व पदाधिकारियों को ही निकालना पड़ेगा। तो हार ख़त्म करने से काम नहीं चलेगा। आप उनके सुख सुविधाओं के लिए क्या कदम उठा रहे हैं? जैसे उन्होंने पराली के धुएं को समाधान करने के लिए बहुत सारे कदम उठाए, पर निष्कर्ष कुछ नहीं निकला, उन मशीनों का कोई इस्तेमाल नहीं हो रहा, कोई रिजल्ट नहीं आया, ठीक है। तो ऐसे ना करके उनको पूरे साल ना सोते हुए, सिर्फ ये नहीं कि सिर्फ पराली के टाइम पे या दिवाली के टाइम पे वो जागें और जनता को बोले कि हाँ भाई आप पटाखे मत जलाइए। आप पूरे साल काम कीजिए और जनता को ये दिखाइए कि आप जी भर के पटाखे जलाइए, पॉल्यूशन फ्री पटाखे जलाइए, ठीक है। बट हमने आपके लिए पूरे साल काम किया है पॉल्यूशन से निजात दिलाने के लिए, सिर्फ दिवाली के समय हमें ये उपदेश मत दीजिए।
जो दिल्ली के पर्यावरण मंत्री है गोपाल राय, उनका कहना है कि इस हम पटाखे के बजाय दिए जला के भी दिवाली मना सकते हैं। भगवान राम का जो ये त्यौहार है हम उसको दिए जला के भी तो कर ही सकते हैं, और इससे ज़िंदगी भी बची रहेगी, लोगों की ज़िंदगी भी बची रहेगी, और साथ ही साथ हम त्यौहार का भी आनंद ले सकते हैं दिए जला के। तो ये उनका एक तरीका है जो उन्होंने समझाया है लोगों के, दिल्ली के लोगों को खास तौर पे। तो आप इस पे क्या कहेंगे?
देखिए, दिए भी हमारी आस्था से जुड़े हुए हैं। जैसे आपने देखा होगा अयोध्या मंदिर में श्री राम के लिए हमने कितने सारे दिए जलाए, ठीक है। दिए तो हर कोई जलाता है, हर व्यक्ति जलाता है, जलाने भी चाहिए हमेशा। पर जो बच्चों की खुशी होती है, आप छोटे बच्चों को देखिएगा जब वो पटाखे जलाते हैं ना, उनमें एक अलग सा उत्साह रहता है, एक अलग सी खुशी रहती है। वो पूरे साल के लिए इनफ होता है कि अरे दिवाली आ रही है, दिवाली आ रही है, तो उनमें कोई मतलब उत्साहित करने वाली चीज़ नहीं रह जाएगी। तो उनको उत्साहित करने के लिए, उनमें एक त्यौहार की खुशी देने के लिए ये भी ज़रूरी है, ये बंद नहीं होना चाहिए।
और एक और अंतिम सवाल, Diwali से बहुत लोगों का रोजगार जो होता है, जो व्यापार है, रोजगार है, ये जुड़ा होता है। हम देखते हैं कि किस तरह से चांदनी चौक है या उस तरीके के जो पुरानी दिल्ली में ख़ास तौर पे जो पटाखे का जो व्यापार है, लोग वहाँ पे पटाखे बहुत बिकते हैं और ये करोड़ों का रोजगार होता है, कई लोगों की ज़िंदगी से जुड़ी हुई चीज़ें हैं, उनके व्यापार का, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में पैसे बनाने का ये एक तरीका होता है दिवाली के वक्त। और इस तरह से सरकार जब बैन लगाती है पूरे तौर पर, तो आपको नहीं लगता है कि लोगों का इससे जो काम रोजी रोटी है वो छिन जाता है?
देखिए, मैं बिल्कुल कहूँगी कि जो निचले तबके के लोग हैं, जो इस रोज़गार से जुड़े हैं, पटाखे संबंधित रोज़गार से जुड़े हुए हैं, ठीक है, बहुतों का काम चलता है, करोड़ों अरबों में कमाई होती है, उनका घर चलता है, तो एक तरह से ये देन है, कुछ लोगों की खुशी में कई लोगों का रोज़गार पनपता है। तो इस तरह से हमारे जो त्यौहार हैं वो लाखों लोगों को मजदूरी देते हैं, उनका घर चलाते हैं। तो इसी उम्मीद के ज़रिए मैं कहती हूँ कि जैसे मिट्टी के बर्तन बनते हैं, मिट्टी के दिए बनते हैं, उनका हम उपयोग करते हैं, तो इसी तरह पटाखे भी बहुत लोगों को रोज़गार देते हैं, तो आपको उनमें भी समर्थन देना चाहिए।
तो जैसे देखा आपने, हमने बातचीत की और जो केजरीवाल ने फैसला लिया कि बैन रहेगा पटाखे, जो दिवाली से पूर्व उनका ये फैसला है। लेकिन ख़ास बात यह है कि लोगों का सीधे मानना है कि ये एक सेलेक्टिव अप्रोच है। आखिर दिवाली से पहले पटाखे बैन हो जाते हैं, होली से पहले पानी का सही उपयोग की हिदायतें दी जाने लगती है। आखिर साल भर ये जो लेसन्स है ये क्यों नहीं दिए जाते, इन दो त्योहारों के समय ही ये लेसन क्यों दिए जाते हैं? भाजपा के कई लोगों का भी यही कहना है और साथ में लोगों का भी यही मानना है कि हमें सेलेक्टिव अप्रोच नहीं रखना चाहिए। अगर कोई काम करना है तो पूरे साल करे, ईमानदारी से करे, जिससे पर्यावरण जो दूषित होता है वो पूरे साल सही रहे, ना कि दिवाली के समय उन्हें ऐसे कदम उठाने पड़े। मैं था तुषार, कैमरा पर्सन रोहित के साथ Saugandh TV.
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।